सिम्डेगा सिली के बोलबा प्रकंड के अंतगत बहरी नवासा जंगल में एक व्रद महिला को जंगली हातियों ने कुचल कर जान से मार दिया कोलेविरा, विधायक, नमन, बिकसल, कोगाडी ने घटना इस्तल पहुच कर घटना की जानकारी ली इस मौके पर घटना के संबन में जानकारी के अनुसार बोलबा प्रकंड के बहरी नवासा जंगल में उनिस तारीक के सुबह आठ वजे डोरी चुन्ने के क्रम में काउं के कॉलिस्टिका, कूजर पती, अलब्रेट, कूजूर, उम्र, लगभग, ऐसट वर्ष को जंगली हातियों ने कुचल दिया और जान से मार डाला किन्तुस का शब 20 जून की सुबह देखा गया गटना की जानकारी मिलने के बाद ग्रामिरों ने वन विभाग, विधायक और पंचायत प्रतिनिधियों को सूचना दी सभी लोग गटना स्तल पर पहुँचे, वन विभाग द्वारा 10,000 रोपे का ततकाल मुआफजा राशी दिया गया पदाया गया कि प्रक्रिया के बाद बकाय राशी का भुकतान कर दिया जाएगा इस मौके पर विधायक नमन, विहसल, प्रतिनिधि, रावे, लकड़ा, सम्मी आलम, मुख्या, इसनेहलता, केरकेटा, आदिलोग मों अजूद रहे सबसे बड़ी समस्या है, जो इस छेतर का हर चीज को प्रभावित करता हूँ हाथी का समस्या, आज कल ही यहां पर एक महिला को हाथी ने कुचल दिया, महिला दोरी चुनने के लिए गई थी, और जंगल में ही आमने सामने हुआ और उसको कुचल दिया गया, और आए दिन य हैं, और रजगा करने से उनके कार्चमता में कमी आती है, और जिससे स्वास्त पर भी प्रभाव होता है, और इस सितर में कार्चमता भी घटता है, उत्पादन में कमी आती है, और कई लोग तो जंगल सितर के जमीनों में काम करना छोड़ दिये हैं, जिसके कारण गरी भी और बढ़ रही है, आमदनी लोगों का घट रहा है, इसको भी मैंने सरकार के सामने रखा है, कि हाथियों का रहने और खाने का बेवास्ता आप लोग कीजिए, चुंकि मैंने जो देखा है, कि जब भी लड़ाई हो रही है हाथिया और मानाओ के बीच पे, उसे खाने को लेकर है, अगर मानाओ और हाथि के बीच का टक्राओ कम होगा,